Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Guys, हम आज लेकर के विज्ञान के सेकेंड टॉपिक प्रेजेंट हैं। जैसा कि हमें ऊर्जा के बारे में पढ़ना है, ठीक है, हमारे ऊर्जा की टॉपिक है और इसे हमें रीड करने हैं। एक सेकेंड, ऊर्जा के टॉपिक को रीड करने हैं तो उसके बारे में हम बताने वाले हैं स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा और ऊर्जा का रूपांतरण, ऊर्जा के न्याय संगत प्रयोग हेतु। इसके बारे में, ऊर्जा के बारे में आज को डिस्क्रिप्टिव बताने वाले हैं। फिर इसके बाद सेकंड वीडियो जरूर देखिए, देखिएगा, उसमें हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे, शिक्षक भर्ती से रिलेटेड है तो बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो इसमें देखेंगे दैनिक जीवन में दौड़ना, उठना, बैठना, बोझ ढोना और ईटीसी बहुत सारे काम है, एक स्थान से दूसरे स्थान जाना, ये सारे ऊर्जा ही है वहाँ पे। जितने गति से काम किए जाते हैं तो ऊर्जा का उपयोग होता है उसमें। अब इसमें हम देखेंगे मोस्ट रूप से यहाँ पे जो कुछ मुख्य तथ्य रहेंगे उसी पे चर्चा करेंगे। इसी पे डिपेंड मैं आपको लगभग 50 प्रश्न ऑब्जेक्टिव करवाऊंगी, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे ऊर्जा दो प्रकार की होती है, स्थितिज ऊर्जा होती है और गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है। अब देखेंगे स्थितिज ऊर्जा क्या होती है, तो आपको कुछ यहाँ पे क्रियाकलाप के आधार पे बताया गया है। तो हम चलते हैं मेन अपने तथ्य की तरफ बढ़ते हैं और आपको बताते हैं। यहाँ पे देखेंगे गाइज, यहाँ पे दिया हुआ है कि नेक्स्ट हम देखते हैं इस यहाँ पे मुख्य तथ्य है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे दिया हुआ है कि ये बॉक्स में आपको दिख रहा होगा कि इन सूत्र में यच ऊंचाई जहाँ में मापते हैं और सूत्र आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है, और मापते हैं वहां पर स्थितित ऊर्जा का मान शून्य हो जाता है, ठीक है। स्थितिज ऊर्जा का मान शून्य हो जाता है किसी वस्तु में किस उस, उसकी जो है स्थिति अथवा आकृति में हुए परिवर्तन के कारण ही संचित ऊर्जा को स्थितित ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। संचित ऊर्जा को ही स्थितित ऊर्जा कहते हैं। और पदार्थ के अणुओं में संचित रासायनिक ऊर्जा स्थितित ऊर्जा के रूप में होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे गतिज ऊर्जा के बारे में देखेंगे, दिया हुआ है गतिज ऊर्जा, पॉइंट आपको दिख रही होगी हेडिंग। नदी में बहते हुए पानी द्वारा लकड़ी के बड़े-बड़े टुकड़ों को एक स्थान से दूसरे स्थान पे ले जाने के कार्य को किया जाता है और तेजी से गतिमान क्रिकेट की गेंद जब स्टंप से टकराती है तो स्टंप उखड़ जाता है और इसी प्रकार की तीव्र वेग से गतिमान वायु तूफान द्वारा वृक्ष उखाड़ जाते हैं, ठीक है, तथा मकानों के छप्पर उड़ जाते हैं। तो गतिमान पानी गेंद तथा वायु में कार्य करने की क्षमता होती है, यह क्षमता उसकी गति के कारण ही होती है। अब देखेंगे वस्तुओं में गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। ये परिभाषा हो गया इसका, ठीक है। क्या है कि वस्तुओं में गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को क्या कहते हैं, गतिज ऊर्जा कहते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे वस्तु की गति ऊर्जा वस्तु की चाल, वेग तथा द्रव्यमान पर निर्भर करती है। जितनी अधिक चाल होती है गति जो ऊर्जा की होती, ऊर्जा भी उतनी ही अधिक होती है। यहाँ पे है कि जितनी अधिक चाल होती है गतिज ऊर्जा भी उतनी ही अधिक होती है, ठीक है। वस्तु का द्रव्यमान ज़्यादा होगा तो गतिज ऊर्जा भी ज़्यादा होगा, ठीक है। और यदि गतिमान वस्तु का वेग भी मीटर सेकंड तथा द्रव्यमान किलोग्राम हो तो उसकी गतिज ऊर्जा वन प्रति टू, वन बटे टू एम बी मतलब किलोमीटर थ्री जूल्स होगा, ये है, ठीक है। तो अब देखेंगे यांत्रिक ऊर्जा अन्य में जो है यांत्रिक ऊर्जा के बारे में जानेंगे कि किसी भी, दिख रहा होगा यहाँ पॉइंट ऑफ़ व्यू आपको, किसी वस्तु में उसकी स्थिति, आकृति अथवा गति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। स्थितिज गतिज, स्थितिज ऊर्जा एवं गतिज ऊर्जा दोनों ही यांत्रिक ऊर्जा के रूप हैं। अब देखेंगे यहाँ पे यांत्रिक ऊर्जा बराबर होता है स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा। ये पूछ सकता है एग्जाम में, मोस्ट पॉइंट बनेगा यहाँ से। यहाँ पे अब देखेंगे क्रियाकलाप है तो क्रियाकलाप पे नहीं चर्चा करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमारी पॉइंट बन रही है, देखेंगे कुछ मुख्य बातें हैं यहाँ पे बॉक्स में दिख रही होगी आपको, तो देखेंगे यहाँ पे दिया है कि ड्रिल मशीन द्वारा लकड़ी में छेद करने पर कुछ समय पश्चात कभी-कभी धुआँ निकलने लगता है और ड्रिल मशीन द्वारा लकड़ी में छेद करने की क्रिया यांत्रिक ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा में बदल देती है और लकड़ी के अधिक गर्म हो जाने के फलस्वरूप धुआँ निकलता है। तो ये कारण है, पूछ सकता है ये हमारा किस ऊर्जा में बदल जाता है, यांत्रिक ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा में बदल जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट हमारी पॉइंट जो है उसके आगे बढ़ते हैं। मुख्य तथ्यों पे बस चर्चा हम करते हुए चल रहे हैं। देखेंगे यहाँ पर जल विद्युत संयंत्र द्वारा जल की यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा के रूप में बदल जाती है। विद्युत ऊर्जा विद्युत बल्ब द्वारा प्रकाश ऊर्जा के रूप में तथा पंखे द्वारा यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है, ठीक है। तो ये हमारा पॉइंट व्यू बन रहा है मोस्ट करके आईएमपी। और यांत्रिक ऊर्जा का उसमें ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा तथा विद्युत ऊर्जा रूपांतरण किया जाता है। और विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण देखेंगे इसमें कि जैसे कि आपने अपने जानते हैं कि विद्युत बल्ब और ट्यूब लाइट की विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और इससे हमें उजाला महसूस होता है। निम्नलिखित तालिका में आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर उपकरण के नाम से दिया जाता है जिनके समकक्ष अंकित करें कि विद्युत ऊर्जा किसी ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो जैसे यहाँ पे दिख रहा होगा ये सब है। नेक्स्ट सीरीज़ की तरफ़ बढ़ते हैं। यहाँ पे ऊर्जा के कुछ अन्य रूपांतरण देखेंगे। पटाखों को छोड़ने से रासायनिक ऊर्जा, ये बहुत ही मुश्त तथ्य है। यहाँ पे मानेंगे कि हमारा क्या है, ये है आईएमपी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखेंगे पहला नंबर है पटाखों को छोड़ने में रासायनिक ऊर्जा जो है प्रकाश, ऊष्मा एवं ध्वनि ऊर्जा के रूप में बदल जाती है। भाप इंजन एवं डीजल इंजन में दहन क्रिया द्वारा ऊष्मा ऊर्जा, उष्मीय ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाता है। भाप के इंजन क्वेश्चन पूछ सकता है। थर्ड पॉइंट बनेंगे कि जलती हुई मोमबत्ती रासायनिक ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा एवं प्रकाश ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। जब किसी माइक्रोफोन के सामने बोलते हैं तो ध्वनि ऊर्जा विद्युत ऊर्जा के रूप में बदल जाती है। लाउडस्पीकर ध्वनि विस्तारित यंत्र द्वारा विद्युत ऊर्जा पुनः ध्वनि ऊर्जा में बदल देती है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखेंगे कि फोटोग्राफिक प्लेट में प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। पौधे में प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। Photo electric cell solar cell द्वारा प्रकाश ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। साइकिल चलाने में पेशी ऊर्जा जो है यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है, बदल जाती है। तो ये मोस्ट तथ्य थे। और यहाँ पे जानेंगे कि एक सेकेंड थोड़ा से छोटा करते हैं। जब एक प्रकार की, जब एक प्रकार की ऊर्जा किसी अन्य रूप में रूपांतरण हो जाता है तब ऊर्जा के भाग, कुछ भाग ऐसे रूप से बदल जाते हैं जिनका जो है उस समय उस स्थान पर कोई लाभ नहीं होता है। तो उदाहरण के लिए देखेंगे बिजली का बल्ब जो है संपूर्ण विद्युत ऊर्जा और प्रकाश ऊर्जा के रूप में नहीं बदलता है, परंतु कुछ भाग ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में बदल जाता है। तो इसी प्रकार यांत्रिक ऊर्जा के रूपांतरण में संघ जो घर्षण के कारण ऊष्मा का कुछ भाग ऊष्मीय ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा एवं प्रकाश ऊर्जा के रूप में बदल जाता है और उसका उस समय कोई उपयोग नहीं होता है, परंतु मशीनें गर्म होकर के खराब हो जाती है और उस समय ऊर्जा का उपयोग में न होना होना ही ऊर्जा का ह्रास कहलाता है, ठीक है। और मशीनों में ऊर्जा के ह्रास द्वारा होने वाली खराबियों के बचाव हेतु मशीनों में नियमित रूप से स्नेहक अथवा ग्रीस लगाते रहना चाहिए। अब यहाँ पे देखेंगे ऊर्जा अविनाशी है। पूछ सकता है कि ऊर्जा क्या है, तो इसका क्षरण नहीं होता है। ये क्या है? अविनाशी है, ऊर्जा नष्ट नहीं होता है बल्कि विभिन्न रूपों में बदला जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे ऊर्जा के अन्य संगम प्रयोग प्रोत्साहन। यहाँ पे पत्थर का कोयला, डीजल, पेट्रोल, मिट्टी का तेल, पेट्रोलियम गैस का प्रयोग जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में बहुत अधिक मात्रा में प्रतिदिन ईंधन के रूप में किया जाता है। और ईंधन के ऐसे स्रोत हैं जिनकी एक न एक दिन समाप्ति निश्चित है, एक न एक दिन समाप्ति निश्चित है। और जैसे आप सुने होंगे नव्यकरणीय ऊर्जा, अनव्यकरणीय ऊर्जा। नव्यकरणीय ऊर्जा जो कभी समाप्त नहीं होती है, अनव्यकरणीय जो समाप्त हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे परंतु ऊर्जा के स्रोत नहीं बढ़ रहे हैं और उस उपयुक्त भूमिगत ईंधन करोड़ों वर्षों की रासायनिक अभिक्रियाओं के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं और एक बार समाप्त हो जाने के पश्चात इन्हें प्राप्त करना संभव नहीं है, ये क्षरण हो जाता है इसका। तो यहाँ पे देखेंगे हमारी यहाँ पे पॉइंट बन रही है, देखेंगे उस ऊर्जा की बढ़ती हुई आवश्यकता को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से क्या करना चाहिए? ऊर्जा का वंचित जो है व्यय, वंचित व्यय। यहाँ पे देखेंगे विद्युत ऊर्जा का उपयोग उसी समय किया जाए जब उसकी आवश्यकता हो। कमरे में किसी न किसी के रहने पर अथवा दिन में बिजली का बल्ब, ट्यूबलाइट को न जलाएँ और सजावट में विद्युत का उपयोग कम से कम करें और आवागमन के लिए डीजल पेट्रोल संचालित वाहनों का उपयोग कम दूरी के लिए नहीं किया जाना चाहिए और ऊर्जा के स्थानीय स्रोतों का अधिकतम उपयोग। यहाँ पे देखेंगे कि खाना पकाने के लिए प्रकाश के बायोगैस का प्रयोग किया जाए और बायोगैस, क्योंकि बायोगैस जो है ऊर्जा जो है सूर्य का प्रकाश नव्यकरणी जो समाप्त कभी होने वाला नहीं है, एक बार यूज किए फिर उसका चक्रण होता रहता है। बायोगैस प्लांट को स्थापित करने से सरकार द्वारा उपलब्ध सहायता का उपयोग किया जाना चाहिए। अनाज को सुखाने और भोजन बनाने, जल को गर्म करने के लिए सौर ऊर्जा का अधिक से अधिक उपयोग किया जाए और जहाँ संभव हो तथा वहाँ पवन ऊर्जा का उपयोग चक्की के माध्यम, पवन चक्की के माध्यम से बहते हुए जल की ऊर्जा का उपयोग पवन चक्की चलने में किया जाए। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे थर्ड हमारा है कि प्राकृतिक में ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत खजाना। प्राकृतिक में ऊर्जा के अनेक ऐसे स्रोत हैं जिनको उपयोग में ला करके जिनको उपयोग में ला करके कुछ सीमा तक ऊर्जा संकट में कमी लाई जा सकती है। और पवन चक्की तथा जल विद्युत संयंत्र द्वारा विद्युत ऊर्जा का उत्पादन अधिक से अधिक मात्रा में किया जाना चाहिए। सूर्य प्रकाश ऊष्मा, यहाँ पे देखेंगे, सूर्य प्रकाश ऊष्मा का है अनवरत स्रोत है, मतलब कभी फिनिश नहीं होने वाला है। और ऐसी युक्तियों में, युक्तियों को विकसित करना चाहिए जिससे सौर ऊर्जा को एकत्रित करना, विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित कर देना। वर्तमान में इसके लिए सौर सेल का प्रयोग किया जा रहा है। सौर सेल द्वारा उत्पन्न विद्युत ऊर्जा के उपयोग के लिए प्रोत्साहन की मदद की जाने की आवश्यकता होती है। सौर सौर जल ऊष्मक, सौर कुकर और सौर शुष्क के प्रयोग अधिक से अधिक किए जाने का प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। संचार प्र, प्रसार की आवश्यकता है इसके लिए, और प्रचार प्रसार के माध्यम से ऊर्जा के उपभोक्ताओं में जो है वैचारिक क्रांति लाने का प्रयास किया जाना चाहिए, जिनसे वे स्वयं ऊर्जा की बचत करने का महत्व को समझ सकें। तो ये सारे थे इसमें। और नेक्स्ट है इसमें कि दैनिक जीवन में विभिन्न संसाधनों में निर्माण में प्रयुक्त मशीनों में ऊर्जा का प्रयोग किसी न किसी रूप में किया जाता है। तो ये सारे था गाइस, बहुत ही मोस्ट था। तो हम नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जस्ट अभी लेकर के प्रेजेंट होते हैं, उसे हमारा सेकंड पार्ट भी ऊर्जा से रिलेटेड जरूर देखिए।